दोस्तों सागत है आपका हमारे एटूब चैनल पर तो गाइस आज की सुड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि इंस्टाग्राम से किसी पोस्ट को अर्चीव कैसे करें या फिर किसी रिल को भी आप अर्चीव कर सकते हैं गाइस वीडियो में बने रहे है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए आगे भी आप ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने वाले हैं तो सबसे पहले क्या करना इंस्टाग्राम को ओपन करना है open करने बाद यहां पर आपके सभी देखिये मिल जाएंगे post या फिर अपनी profile पे click करके किस भी post को यहां से ले सकते हैं यह देखिए guys तो जिस post को आपको archive करना है उस post पे click करना है फिर आपको उपर की साइड थिरी डॉट पे क्लिक करना है फिर आपको यहाँ पर अर्चिव का एक option मिलेगा इस पे क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे loading ले रहा है और अभी देखना अर्चिव हो जाएगा और अगर आप इसे बात में वापस लाना चाहते हैं तो आप इसे वापस भी ला सकते हैं तो आप इसे अर्चिव हो जाएगा फिर मैं आपको बताऊँगा कैसे वापस लाएंगे देखेगा इस अर्चिव हो चुका है अब चलिए हम आपको इसे वापस लाकर दिखाते हैं तो वापस लाने के लिए simply आपको अपनी profile में आ जाना है profile पे आने के बाद आपको उपर की side 3 line पे click करना है click करने के बाद आपको अर्चिव वाले option पे click कर देना है यहाँ पर click करने के बाद देखिए post अर्चिव का option आपको मिल जाएगा अगर उपर यहाँ पर click करेंगे और यहाँ पर story अर्चिव पे click है तो नहीं मिलेगा देखिए अगर इस प्रकार का आ रहा है story अर्चिव तो सबसे पहले आपको यहाँ उपर click करना है क्लिक करने बाद पोस्ट अर्चिव पे क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे जितने भी पोस्ट अर्चिव किये रहेंगे सब यहाँ पर आपको मिल जाएंगे अब जिस पोस्ट को आप वापस लाना चाहते हैं उस पोस्ट पे क्लिक कर देना है फिर आपको उपर की साइड three dot पे किलिक करना है फिर आपको यहाँ पर देखिए so on profile पे किलिक करना है और फिर देखिए loading ले रहा है और देखिए हमारा वापस आ चुका है अब हम आते हैं back और अपने page को refresh करते हैं और यहाँ पर आप देखिए हैं कि हमारा जो post था वापस आ चुका है तो इस परकार गाइस आप भी कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बसितना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक यू